तो दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का इस वीडियो में। आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और नॉलेजेबल होने वाला है, क्योंकि जिस तरह से आप सभी को इंतज़ार था कि यूपी ट्रिपल एस सी यानी कि पीईटी का एग्ज़ाम कब होगा। हालांकि उसकी डेट फिक्स थी, लेकिन Admit Card को लेकर यहाँ पर थोड़ा सा आयोग ने क्या किया है कि Admit Card को आपके सामने जल्दी यहाँ पर कर दिया है, क्योंकि इसका कारण ये भी है कि जिस तरीके से पहले आपका सेंटर बनाया गया था तो सेंटर आपका काफ़ी नज़दीक था, मान के चलिए साठ सत्तर किलोमीटर के रेंज में था। लेकिन इस बार कुछ अलग किया है और आयोग ने जो है सेंटर थोड़ा सा दूर भेजा है। तो आपको जान लेना चाहिए कि आपको यहाँ पर Admit Card डाउनलोड कैसे करना है और साथ में सेंटर आपका कहाँ पर गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने वाले हैं कि Admit Card आप कैसे डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने UPSSSC की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर ली है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैंने दे दिया है, तो वहाँ पे क्लिक करके ही आप इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर आने के बाद ऑप्शन मिल के आ रहा है कि download admit card for examination. तो इसमें आपको सिंपली करना क्या है कि आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना है, उसके बाद जेंडर और आपको वेरिफिकेशन कोड फिल कर देना है। तो चलिए यहाँ पर मैं पूरी डिटेल को फिलअप कर देता हूँ, then उसके बाद आपको बताता हूँ कि इसमें आगे का प्रोसेस क्या होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन सबमिट कर दी है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर एक बटन मिल जाता है सबमिट Admit Card करके, और यहाँ पर एक ऑप्शन और मिलता है डाउनलोड Admit Card. तो यहाँ पर आपको डाउनलोड, तो दोस्तों यहाँ पर मैंने पूरी इन्फॉर्मेशन सबमिट कर दी है। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है ग्रीन कलर का डाउनलोड Admit Card, तो इस पर आपको क्लिक कर देना होता है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो थोड़ा सा इसमें टाइम लग सकता है, क्योंकि आपके नेटवर्क के हिसाब से ये वर्क करेगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मेरा Admit Card डाउनलोड हो चुका है और इसमें काफ़ी सारे इंस्ट्रक्शंस भी दे के रखा हुआ है। तो आप उन इंस्ट्रक्शंस को भली भांति समझ लेंगे, पढ़ लेंगे कि इसमें क्या-क्या चीज़ें की गई हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पर काफ़ी सारी नई इन्फॉर्मेशन भी ऐड की गई हैं, तो एग्ज़ाम में जाने से पहले आपको यहाँ पर ध्यान से पढ़ लेना है इसको। और फ्रेंड्स अगर आपको यहाँ पर लगता है कि अगर आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मालूम है तो आप बिना रजिस्ट्रेशन नंबर के आप Admit Card को कैसे डाउनलोड करेंगे फ्रेंड्स, उसका भी आपको तरीका मैं बता दूंगा। और फ्रेंड्स Admit Card का आपको प्रिंट आउट निकालना तो सिंपली आपको यहाँ पर एक बटन मिल जाता है click here to print out, ठीक है, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। और फ्रेंड्स जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये प्रिंट आउट आपका पीडीएफ फॉर्म में मोबाइल में सेव हो जाता है। तो यहाँ पर मैं इसे पीडीएफ फॉर्म में सबमिट कर लेता हूँ, चूँकि फ्यूचर में ये मुझे काम आएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप अपने Admit Card को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं।